हेलो गाइज, आज के इस वीडियो में आप जानने वाले हो गुप्त साम्राज्य के पतन के क्या कारण थे, साथ ही इनसे संबंधित ten most important objective question को भी जानने वाले हो। जैसे कि गाइज, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि इस क्वेश्चन के बारे में अधिकतर लोगों ने कहा कि सर इस क्वेश्चन पर एक वीडियो बना दीजिए, इसलिए आज के इस सेशन में हम गुप्त साम्राज्य के पतन के क्या कारण थे इनके बारे में बिल्कुल आसान शब्दों में समझेंगे। तो चलिए आज के इस सेशन को शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आंसर में गाइज परिचय देना है आपको। गुप्त साम्राज्य की नींव श्री गुप्त ने रखी थी। यह एक सामंत थे। इस साम्राज्य के वास्तविक संस्थापक चंद्रगुप्त प्रथम था, जिसने एक विशाल साम्राज्य की स्थापना की थी, जिसकी राजधानी पाटलिपुत्र थी। इस वंश में समुद्रगुप्त तथा चंद्रगुप्त द्वितीय जैसे कई योग्य एवं शक्तिशाली शासक हुए। गुप्तों के काल को भारतीय इतिहास में स्वर्ण युग कहा गया है। फिर भी गुप्त साम्राज्य का पतन कैसे हुआ? यानी गाइस इसमें कहा गया है कि जो गुप्त साम्राज्य था उनका नींव श्री गुप्त ने रखा था। यह पहले सामंत थे, उसके बाद जो चंद्रगुप्त प्रथम आए उन्होंने एक बड़े स्तर पर अपने राज्य को स्थापित किया, जिसके कारण गुप्त साम्राज्य के वास्तविक संस्थापक चंद्रगुप्त प्रथम को माना जाता है। गुप्तों की जो राजधानी थी गाइज वो थी पाटलिपुत्र। इसमें यह कहा गया है कि जो समुद्रगुप्त था तथा चंद्रगुप्त जो द्वितीय था वो काफ़ी योग्य एवं शक्तिशाली शासक था। इस युग को यानी गुप्तों के काल को भारतीय इतिहास में स्वर्ण युग के नाम से भी जाना जाता है। फिर भी इसका पतन कैसे हुआ इसके बारे में हम जानते हैं आगे। गुप्त साम्राज्य के पतन होने के कई कारण थे, जैसे कि अयोग्य उत्तराधिकारी का होना, विदेशी आक्रमण, प्रशासनिक कमजोरियां, आर्थिक कारण, धार्मिक कारण, सामंतों का विद्रोह इत्यादि। ये सभी कारण थे गाइस। तो हम एक एक करके इन सभी कारणों को देखते हैं। फर्स्ट जो है गाइज वो है आपको पॉइंट बनाने हैं गुप्त साम्राज्य के पतन के कारण। तो फर्स्ट पॉइंट है अयोग्य उत्तराधिकारी का होना। गुप्त साम्राज्य के विस्तार में समुद्रगुप्त और चंद्रगुप्त द्वितीय का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। समुद्रगुप्त के बारे में कहा जाता है कि इनके घोड़े ने तीन समुद्र का पानी पिया है। इसका अर्थ यह है कि इनका साम्राज्य भारत के अधिकतर भागों पर स्थापित था। यानी गुप्त साम्राज्य जो था गाइज वो सबसे अधिक विस्तार कब हुआ? समुद्रगुप्त के समय में। इसके बारे में यह कहा जाता है कि इनके जो घोड़ा था उन्होंने तीन समुद्र का पानी पिया। इसका अर्थ यह निकलता है कि जो इनका शासन था वो तीन समुद्रों तक फैला हुआ था, यानी भारत के अधिकतर भागों पर इसका शासन व्यवस्था स्थापित था। गुप्त साम्राज्य में स्कंदगुप्त के शासनकाल तक स्थिति ठीक थी। स्कंदगुप्त के मृत्यु हो जाने के बाद गुप्त वंश में कोई ऐसा शासक नहीं हुआ जो साम्राज्य की एकता को एक सूत्र में बांध कर रखा जा सके। इस प्रकार गुप्तों के अयोग्य उत्तराधिकारी के कारण इनका पतन हो गया। यानी कि गुप्त साम्राज्य जो था गाइज, स्कंदगुप्त के बाद कोई ऐसा शासक नहीं आया जो शक्तिशाली एवं योग्य था। नेक्स्ट पॉइंट जो बनाने हैं गाइज वो है विदेशी आक्रमण। गुप्त साम्राज्य के पतन होने का एक प्रमुख कारण विदेशी आक्रमण को भी माना जाता है। गुप्तों पर विदेशी ने सम्राट को विशेष क्षति पहुंचाया।
गुप्त साम्राज्य को पुष्यमित्र एवं हुर्नों के आक्रमण का सामना करना पड़ा था। प्रत्येक विदेशी आंतरिक आक्रमण ने साम्राज्य की स्थिति को अत्यंत दयनीय बना दिया। यानी गुप्त साम्राज्य का पतन का जो एक दूसरा कारण माना जाता है, प्रमुख कारण, वो था विदेशी आक्रमण। विदेशी आक्रमण इस समय हुए। गुप्त साम्राज्य पर पहला आक्रमण कुमार गुप्त प्रथम के शासनकाल में पुष्यमित्र ने किया था। पुष्यमित्र के इस आक्रमण से विदेशी आक्रमणकारी का मार्ग हमेशा के लिए खोल दिया। पुष्यमित्र के आक्रमण से ज़्यादा घातक हुर्नों का आक्रमण था। यह माना जाता है कि स्कंदगुप्त को हुर्नों के आक्रमण का सामना करना पड़ा था। यानी गए गुप्त साम्राज्य में पहला आक्रमण कुमार गुप्त के समय पुष्यमित्र ने किया था। इससे यह हुआ कि जो विदेशी लोग थे उनका मार्ग खुल गया। अब विदेशी लोग भी इनके साम्राज्य पर आक्रमण करने लगे थे और इस समय स्कंदगुप्त ने हुर्नों से आक्रमण का सामना भी किया था, जिससे स्कंदगुप्त ने ही विजय प्राप्त किया। लेकिन जब स्कंदगुप्त का मृत्यु हो जाता है उसके उसके बाद दोबारा विदेशी आक्रमण होने आरंभ हो जाते हैं। गुप्त के आयोग उत्तराधिकारी आने के कारण विदेशी आक्रमणकार का सामना नहीं कर पाता, जिसके कारण गुप्त साम्राज्य का पतन हो जाता है। यानी कि गाइस जब स्कंदगुप्त था उस समय उन्होंने हुर्नों को पराजित कर दिया था, लेकिन जब स्कंदगुप्त की मृत्यु हो जाती है उसके बाद विदेशी आक्रमणकारी पुनः भारत पर आक्रमण करने लगे, यानी गुप्त साम्राज्य पर आक्रमण करने लगे। गुप्त साम्राज्य में आयोग उत्तराधिकारी आ गए, जिसके कारण वह विदेशी आक्रमण का सामना नहीं कर पाया और इस प्रकार से गुप्त साम्राज्य का पतन हो गया। तीसरा कारण जो था गाइज वो था आर्थिक कारण। गुप्त साम्राज्य के पतन के कुछ आर्थिक कारण भी थे। गुप्त काल में पहले से ही भूमि दान देने की प्रथा प्रचलित थी। यानी यहाँ आप गाइज कर लेना, प्रथा प्रचलित थी, मिस्टेक हो गया टाइपिंग में गाइज। गुप्तों द्वारा दान में दिए गए भूमि पर किसी भी प्रकार का टैक्स नहीं लिया जाता था। साथ ही जिन व्यक्ति को भूमि दान में दिया जाता था उन पर राजा का अधिकार ना होकर उस व्यक्ति का अधिकार प्राप्त हो जाता था। इसके अतिरिक्त नए भूमि अनुदान के मालिकों को राजा कुछ प्रशासनिक अधिकार सौंप दिए गए थे। इससे यह हुआ कि एक तरफ राजा की शक्ति दिन प्रतिदिन कम होता चला गया, वहीं दूसरी तरफ आर्थिक व्यवस्था पर भी प्रभाव पड़ा। यानी कि गाइज जो राजा थे उन्होंने कई लोगों को आर्थिक सहायता करने के लिए भूमि को दान में दे देते थे। उनका जो भूमि दान देने के बाद उनका जो मालिक था उनको राजा अपने प्रशासनिक क्षेत्रों में कार्य सौंप देते थे। लेकिन ये लोग जो होते थे इनके प्रशासनिक क्षेत्रों में उतनी बेहतर कार्य नहीं करते थे, जिसके कारण दिन प्रतिदिन राजा का शक्ति कम होता चला गया। चौथा जो पॉइंट है गाइज वो है सामंतों के विद्रोह। गुप्त काल में सामंतवादी प्रथा प्रचलित थी। प्रयाग परिस्थिति से यह पता चलता है कि समुद्रगुप्त के शासनकाल के समय से ही सामंत लोग इनके अधीन कार्य करते थे। ये लोग सम्राट को सभी तरह के सहायता देते थे। इन सभी सामंतों को अपने अपने क्षेत्रों में स्वतंत्र रूप से शासन चलाने का अधिकार प्राप्त था। इसके बदले राजा को टैक्स देना पड़ता था। जब गुप्त वंश में आयोग उत्तराधिकारी आया तो इन सभी सामंतों ने अवसर अवसर को देखकर गुप्तों के विरुद्ध विद्रोह कर दिया। इसके परिणाम स्वरूप सभी सामंतों ने अपना स्वतंत्र राज्य स्थापित कर लिया। सबसे पहले पल्लवी के मैत्रक वंश के शासकों ने गुप्त सम्राटों से अपने को मुक्त करा लिया। यानी कि गाइज जब गुप्त वंश में अयोग्य उत्तराधिकारी बना, उसके बाद जितने भी सामंत थे उन्होंने इस मौका का लाभ उठाकर और गुप्तों के विरुद्ध विद्रोह कर दिया और अपने राज्य को गुप्तों से अलग कर लिया, स्वतंत्र कर लिया। धार्मिक कारण, पांचवा जो पॉइंट है गाइज वो है धार्मिक कारण। गुप्त साम्राज्य के पतन के लिए धार्मिक कारण भी प्रमुख था। प्रारंभ में गुप्त शासकों ने वैष्णव धर्म को मानता था, लेकिन बाद में बौद्ध धर्म को स्वीकार कर लिया था, जो गुप्तों के साम्राज्य के पतन का प्रमुख कारण बना। क्योंकि गुप्त सम्राट ने बौद्ध धर्म को स्वीकार कर लेने से जो पहले साम्राज्य की सुरक्षा के लिए युद्ध के प्रति नीति थी वह नष्ट हो गई। इस धर्म के प्रभाव स्वरूप गुप्त शासकों ने सैनिक कुशलता को विशेष महत्व नहीं दिया, जिसके परिणाम स्वरूप गुप्तों का पतन हो गया। कि गाइस गुप्त साम्राज्य के पतन में धार्मिक कारण को भी माना जाता है, क्योंकि शुरुआत में जो है गुप्त शासक वैष्णव धर्म को मानते थे, लेकिन बाद में इन्होंने बौद्ध धर्म को स्वीकार कर लिया था, बौद्ध धर्म को मानने लगा था। जब इन्होंने बौद्ध धर्म को स्वीकार कर लिया था, उसके बाद अपने साम्राज्य के सुरक्षा के लिए सैनिक के क्षेत्र में उतना ध्यान नहीं दिया, सैनिक के क्षेत्रों सैनिक शक्ति को बढ़ाने के लिए उतना महत्वपूर्ण नहीं समझा, जिसके कारण धीरे धीरे इनका जो है सैनिक कुशलता कमजोर होता चला गया। अंत में धार्मिक कारण भी इनके साम्राज्य का पतन का कारण बना। छठा है सैनिक कारण। गुप्त साम्राज्य के पतन का एक प्रमुख कारण सैनिक संगठन भी था। मौर्य शासकों की तरह गुप्तों के पास अपनी एक विशाल सेना संगठन नहीं थी। इनके अभिलेखों में सैन्य बल एवं सैनिक संगठन का उल्लेख कहीं भी नहीं मिलता है। चीनी यात्री फाहियान ने भी गुप्तों के सेना के बारे में कहीं भी उल्लेख नहीं किया है कि इनके पास कितनी सेना थी, जिससे यह पता चलता है कि गुप्तों सम्राट सामंतों एवं अन्य राजाओं पर ही निर्भर रहना पड़ता था। अतः जब गुप्त साम्राज्य में अयोग्य व्यक्ति शासक बना तो सामंतों ने गुप्त सम्राटों की मदद नहीं की, बल्कि सामंतों ने गुप्तों की कमजोरी का लाभ उठाकर उनसे स्वतंत्र हो गया। यानी कि गाइज सैन्य कारण भी माना जाता है गुप्त साम्राज्य के पतन में, क्योंकि गुप्तों के पास जहाँ तक अनुमान लगाया गया कि इनका अपना कोई सुव्यवस्थित यानी अपना इनका कोई संगठन सैन्य संगठन नहीं था। जिस प्रकार मौर्य साम्राज्य में अपना सैन्य संगठन था, अपनी एक विशाल सेना थी, उस प्रकार से इनके पास विशाल सेना नहीं थी। ये लोग मुख्य रूप से दूसरों पर निर्भर रहता था, यानी सामंतों पर रहता था या अन्य राजाओं पर रहता था जो इनके अधीन कार्य करते थे। उम्मीद करता हूँ गाइज कि आपको यह क्वेश्चन समझ में आया होगा। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जानने से पहले जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जरूर कर लेंगे गाइज, क्योंकि आप लोगों को पता है इतने आसान से आसान शब्दों में क्वेश्चन लिखने के लिए काफ़ी मेहनत की आवश्यकता पड़ती है गाइज। तो चलिए हम लोग जानते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को। फर्स्ट क्वेश्चन है, किस शासक ने हुर्नों के आक्रमण को रोका था? तो स्कंदगुप्त ने। सेकंड है गाइज, गुप्त काल में पहली बार किस शासक ने चांदी मुद्राओं का प्रचलन में लाया? तो इसका राइट आंसर है गाइज चंद्रगुप्त प्रथम।
तीसरा क्वेश्चन है, बाल विवाह की प्रथा कब प्रारंभ हुआ? तो इसका राइट आंसर है गुप्त काल में। किस गुप्तकालीन शासक को कविराज कहा गया है? समुद्रगुप्त को। यह काफ़ी पढ़े लिखे व्यक्ति था गाइज, यह एक विद्वान था जिसके कारण इन्हें कविराज भी कहा गया। पांचवा है, गुप्त वंश के किस शासक ने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी? तो इसका राइट आंसर है चंद्रगुप्त द्वितीय की। छठा क्वेश्चन है गाइज की गुप्त काल में सुवर्ण मुद्रा की किस नाम से जाना जाता था? तो दीनार के नाम से। सातवां क्वेश्चन है गाइज की कवि कालिदास किसके राज्य कवि थे? तो चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त द्वितीय के समय कालिदास जो है राज्य कवि थे। आठवां क्वेश्चन है गाइज की गुप्त शासन के दौरान निम्नलिखित में से ऐसा व्यक्ति कौन था जो एक महान खगोल विज्ञानी तथा गणितज्ञ था? तो इसका राइट आंसर है आर्यभट्ट। नौवां क्वेश्चन है गाइज कि उत्तर गुप्त युग में जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हुआ था वह था तो नालंदा। दसवां क्वेश्चन है कि प्रयाग परिस्थिति अभिलेख का लेखक हरिश्चंद्र किस शासक का दरबारी कवि था? तो समुद्रगुप्त। तो यहाँ से क्वेश्चन कंप्लीट होता है गाइस। वीडियो को एंडिंग करने से पहले इंपॉर्टेंट बात आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर आपको सेमेस्टर वन से सेमेस्टर सिक्स तक मिलेगा वीडियो, सारा वीडियो यहाँ अपलोड कर दिया जाएगा, है ना। साथ ही आपने अगर Sameer research centre को फॉलो नहीं किया तो कर लें, क्योंकि आपको यहाँ वन से सिक्स तक जितने भी क्वेश्चन हैं, हिस्ट्री ऑनर्स, पॉलिटी ऑनर्स, साथ ही history generic elective, polity generic elective, सारे क्वेश्चंस मिलेंगे बिल्कुल इसी तरह से आसान से आसान शब्दों में।